अगर आप कंप्यूटर पर YouTube एक्सेस कर रहे हैं तो वीडियो के ठीक नीचे आप यहाँ देखिए Subscribe button है, इस पर टच करना है आपको। अगर आप मोबाइल में देख रहे हैं तो मोबाइल में राइट साइड में Subscribe है, उस पर टच करना है।
Hello friends, welcome to computer station. आज मैं आपको बताऊंगा how to blacklist sender in Gmail. अगर आप किसी मेल से आप लगातार परेशान हैं और उसे ब्लॉक करना चाहते हैं तो gmail ये फैसिलिटी देता है कि आप किसी भी सेंडर को ब्लॉक कर सकते हैं और नेक्स्ट टाइम आपको ये मेल नहीं आएगा। आपको वीडियो को ज़्यादा न लंबा करते हुए मैं आपको बताता हूँ। gmail आईडी हमने ओपन कर लिया और ये इनबॉक्स है और मैं आपको इस मेल को ब्लॉक करके दिखाता हूँ। सपोज ये सेंडर है और इसे हमें ब्लॉक करना है, तो आप देख सकते हैं इसके ठीक राइट साइड में थ्री डॉट्स हैं, वर्टिकली थ्री डॉट्स दिख रहे हैं। इस पे आपको क्लिक करना है और डायरेक्ट आप देखिए यहाँ पर ब्लॉक दिस, आप जो ईमेल को आपने सेलेक्ट किया है उसी का नाम यहाँ पर आ रहा है, इसे आप ब्लॉक कर सकते हैं। इस पे जैसे ही मैं क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं ये ईमेल आईडी जो है जहाँ से हमारे पास मेल आई है, इसे हम ब्लॉक कर सकते हैं। ये हमारा ही ईमेल आईडी है, हमने टेस्ट के लिए आपको दिखाया है। तो आप जैसे ही मैं इसे ब्लॉक पर क्लिक करूँगा तो ये ब्लॉक हो जाएगा, आप देख सकते हैं। और यहाँ अनब्लॉक्ड का भी आ रहा है, तो अनब्लॉक्ड पर क्लिक करके हम अनब्लॉक भी कर पाएंगे। लेकिन क्योंकि हमने ये ब्लॉक का पूरा प्रोसेस दिखाना था आपको, तो हमने ये दिखा दिया है। अब मैंने इसको अनब्लॉक कर दिया। देखिए वेरी इजी प्रोसेस है, थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है, ब्लॉक कर देना है। इस तरीके से आप इस मेल को ब्लॉक कर सकते हैं, दोबारा ये नहीं आएगा। तो ये आपको वीडियो कैसा लगा आप हमें ज़रूर कमेंट में बताएं और इस तरह के प्रॉब्लम्स के लिए आप Subscribe ज़रूर करें। Thanks for watching.